Hello friends, welcome back to my channel Indian mom Prachi. कैसे हो आप सब लोग? I hope you all are doing well in your home. आज जो है मैं आपके साथ में बहुत ही अच्छी एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि है Dinner Rolls, या फिर आप इसे बोल सकते हो stuffed laadi pav. दोनों में से कोई भी नाम आप जो चाहे उसे दे सकते हो। जैसे कि रेसिपी पे अभी हमें चाहिए पाव, तो यहाँ पे हम लोग पहले ईस्ट को प्रूव करने के लिए रखेंगे। उसके लिए मैंने एक कटोरी में ले लिया है एक चम्मच चीनी, उसमें मैंने हल्का गर्म पानी ऐड किया है आधा कप। चीनी को पिघलने के बाद में हम उसमें ऐड करेंगे एक tablespoon instant active dry yeast. यहाँ पे मैंने एक tablespoon instant active dry yeast लिया है। इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड इसको जो है अभी हम ढक के रखेंगे टेन मिनट्स के लिए प्रूव होने के लिए। मतलब जो ईस्ट है ना, वो जो है चीनी को अपने अंदर ले लेगा, चीनी उसका खाना है, तो उसके बाद में गर्म जगह पे आपको उसे रखना है ताकि उसके ऊपर झाग आ जाए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो टेन मिनट्स बाद जो है मेरा ईस्ट बहुत अच्छे से फूल चुका है एंड उसे जो है बिल्कुल अच्छे से झाग आ चुका है। तो ये जो झाग है यही बहुत ज़रूरी होता है। जब भी आप पाव की रेसिपी बनाते हो, ब्रेड्स बनाते हो, पिज़्ज़ा बनाते हो, कोई भी चीज़ जब आप बनाते हो ईस्ट को लेके, तो ईस्ट को सबसे पहले प्रूव होना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपकी आगे की जो रेसिपी है वो अच्छी बन पाती है। तो ईस्ट तो प्रूव हो गया है, स्टार्ट करते हैं अभी डो बनाना। उसके लिए यहाँ पे मैंने मेजरिंग कप से दो कप मैदा ले लिया है। आप ऐसे ही मेजर करके ले लीजिए मेजरिंग कप से, अदरवाइज़ आप जो है नॉर्मल कटोरी से भी उसे मेजर कर सकते हैं। दो कप मैंने यहाँ पे ले लिया है मैदा एंड दो कप मैदा के लिए आपको ऐड करना है दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर। दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर आप ऐड कर लीजिए। इन शॉर्ट जितने कप आपने मैदा लिया है उतना ही टेबलस्पून आपको यहाँ पे लेना है मिल्क पाउडर। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। मेजरमेंट बिल्कुल सिंपल है, स्वाद अनुसार आपको नमक ऐड कर देना है। यहाँ पे जो है मैंने थोड़ा फ्लेवर के लिए ऐड किया है मिक्स हर्ब्स। आप चाहे तो मिक्स हर्ब्स ऐड कर सकते हो, नहीं तो पिज़्ज़ा सीजनिंग जो आती है वो आप ऐड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप उसे प्लेन रख सकते हो सिर्फ नमक के साथ में। तो जो भी आपको पसंद है उस तरीके से आप उसे जो है यहाँ पे फ्लेवर के स्वरूप पे ऐड कर सकते हो। पहले आपको सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को जो है मिक्स कर लेना है। बिफोर एडिंग जो हमारा ईस्ट वाला मिश्रण है उसे ऐड करने से पहले ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लीजिए। बाद में आप ऐड कर दीजिए ये ईस्ट वाला जो झाग हमने बना के रखा है उसे आपको ऐड कर देना है। एंड साथ ही में हमें और एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो पानी आपको यहाँ पे लूक वार्म लेना है, हल्का गर्म पानी आपको यूज़ करना है आटा लगाने के लिए।
तो धीरे धीरे आप जो डो है उसे अच्छा बना लीजिए। आपको डो बिल्कुल सख्त नहीं लगाना है एंड बहुत ही ज़्यादा लूज़ भी नहीं लगाना है, ठीक है। मीडियम साइज़ का डो हमें लगाना है। जैसे रोटियां बनाते हैं हम लोग तो जो हमारा जो आटा लगता है बस वैसा ही आटा आपको सॉफ्ट वाला यहाँ पे लगा लेना है। तो जैसे जैसे पानी की ज़रूरत हो वैसे वैसे जो है आप यहाँ पे पानी ऐड करते जाइए। आप देखिए मैंने डो को अच्छे से सेट कर लिया है, डो बना लिया है। लास्ट में मैंने ऐड किया है दो टीस्पून ऑयल। कोई भी ऑयल आप ले लीजिए, बटर भी ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं। ऑयल ऐड करने के बाद में आपको जो है डो है इसे अच्छे से मसलना है, बिल्कुल मेहनत करनी है आपको पाँच से दस मिनट के लिए इसके ऊपर। अभी आप देख सकते हो मेरा हाथ एंड मेरा जो ये बर्तन है यहाँ पे भी दोनों जगह पे जो मैदा है वो बिल्कुल चिपक रहा है। पाँच सात मिनट आप मेहनत कीजिए, आपके हाथ एंड बर्तन दोनों क्लीन निकल के आएंगे। जब भी हम लोग पिज़्ज़ा, पाव, ब्रेड ये सारी रेसिपीज़ बनाते हैं मैदे को लेके तो शुरुआत में ऐसा ही आटा चिपकता है, उसको आप मसलते रहिए मसलते रहिए। आप देख सकते हो पाँच सात मिनट मसलने के बाद में हाथ भी क्लीन हो गए हैं एंड मेरा बर्तन भी क्लीन हो गया है। तो आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से नीड हो चुका है। यहाँ पे उसको टक इन कर लीजिए। टक इन करना मतलब ऊपर वाली जो लेयर है उसे सॉफ्ट रखना है, इवन रखना है। तो आटा जो है मेरा यहाँ पे अच्छे से टक इन हो गया है। उसे अभी हम लोग रखेंगे प्रूव होने के लिए। प्रूव होने के लिए आपको एक बड़ा बॉल लेना है जिसको ग्रीस कर लीजिए आप ऑयल के साथ में, ताकि उसके वॉल्स पे जो है आपका आटा या डो जो है फूलने के बाद में चिपकना नहीं चाहिए। तो ऑयल से मैंने पूरे जो बॉल है उसे ग्रीस कर लिया है। अभी हम लोग आटा रखेंगे उसमें, ये डो रखेंगे। ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए ताकि ऊपर की लेयर जो है वो ड्राई ना हो जाए। ये जो आपका डो है इसे आपको at least 45 minutes to one hour के लिए रखना है। कोई भी गर्म जगह पे आप उसे रख सकते हो, एक घंटे तक रख दीजिए उसे, या फिर जब तक ये आटा फूल के डबल टिबल नहीं हो जाता तब तक आप उसे रखने दीजिए। तो मीनवाइल हम लोग जो है स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग के लिए मैंने बिल्कुल इजी इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। मैंने लिया है पनीर, कैप्सिकम, कैरेट्स, जो नॉर्मल ग्रीन चिली होती है बड़ी वाली वो ली है। सॉस में मैंने यहाँ पे बहुत ही सिंपल चीज़ें ली है। वेज मेयोनीज़ लिया है मैंने फन फूड्स का, एंड दूसरा जो मैंने लिया है वो है पास्ता सॉस, ये भी फन फूड्स का ही है। एंड थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए और फ्लेवर्स को एनहांस करने के लिए मैंने लिया है गरम मसाला। आप चाहे तो गरम मसाला लीजिए, नहीं चाहे तो आप दूसरा कोई भी मसाला जो आपको पसंद हो उसे ले सकते हो, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हो।
मैं जो है यहाँ पे सब्जियों को थोड़ा सा सौते कर रही हूँ, थोड़ा सा पका रही हूँ बेसिकली उनको, क्योंकि मेरे घर में बहुत ज़्यादा कच्ची कच्ची सब्जियाँ उतनी चाव से नहीं खाई जाती है। अगर आपके घर में पसंद आता है तो आप ऐसे ही ले सकते हो उनको, बिना you know fry किए भी आप उन्हें ले सकते हो। मैं थोड़ा सा सौते कर रही हूँ ताकि थोड़ी पक जाए सब्जियाँ। मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है, उसमें मैंने ऐड किए हैं कैरेट्स। कैरेट्स को थोड़ा पकने के लिए टाइम लगता है कंपेयर टू बाकी सब्जियाँ, इसलिए यहाँ पे जो है मैंने कैरेट्स को पहले ऐड किया है। एक मिनट के लिए ढक के कैरेट्स को भी आप स्टीम कर लीजिए। बाद में आपको उसमें ऐड करनी है जो हमारी हरी मिर्ची है, बड़ी वाली हरी मिर्ची जो आती है वो, एंड साथ ही में आप ऐड कर दीजिए कैप्सिकम। ये दोनों चीज़ें आपको ऐड करनी है। स्टफिंग में आप इसके अलावा और भी बहुत सारी सब्जियां हैं वो ऐड कर सकते हो, कॉर्न ऐड कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आता है वो स्टफिंग आप उसमें लगा सकते हो। सारी सब्जियों को जो है अभी हमें हाई फ्लेम पे भून लेना है। एक से दो मिनट के लिए आप उसे भून लीजिए। अच्छे से एक से दो मिनट भूनने के बाद में गैस को आप बंद कर दीजिए एंड उसके ऊपर ढक्कन रख दीजिए। जो स्टीम आती है उससे भी ये सब्जियाँ जो है वो पकने में थोड़ा सा हेल्प ही होता है एंड साथ ही साथ आपका जो ये आ, बोल सकते हो आप स्टफिंग है वो थोड़ा ठंडा भी हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है दस मिनट बाद मेरा स्टफिंग ठंडा भी हो गया है एंड मेरी सब्जियाँ अच्छे से पक भी चुकी है। हंड्रेड परसेंट नहीं कुक की है मैंने, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तक कुक कर ली है। एंड स्टफिंग को ठंडा होने के बाद में ऐड करेंगे हमने ये जो छोटे छोटे क्यूब्स में कट किया है पनीर, उसे इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। पनीर पहले इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि पनीर को एज सच पकाने की बहुत ज़रूरत नहीं होती है। जैसे मैंने बताया सॉस अभी हम लोग ऐड करेंगे, तो मैंने जो घर का हमारा स्पून होता है ब्रेकफास्ट करने का, वो एक स्पून मैंने यहाँ पे लिया है पास्ता एंड वही एक स्पून जो है मैं लेने वाली हूँ मेयोनीज़। तो ये जो मसाला है इसको कितना स्पाइसी रखना है, कितना चटपटा रखना है कि कम स्पाइसी रखना है, वो आप आपकी फैमिली के टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने तो दोनों को एक एक स्पून लिया है। यहाँ पे एक छोटी सी क्लिप मेरी मिस हो गई, मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ऐड किए उसकी, तो मैं आपको अभी बता देती हूँ कि मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था कि हमने दोनों सॉस को ऐड किया है, पास्ता सॉस एंड ये वेज मेयोनीज़, दोनों को एक एक स्पून मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद में हमने ऐड किया है आधा स्पून गरम मसाला।
जो स्टफिंग है उसे थोड़ा सा फ्लेवरफुल बनाने के लिए गरम मसाला एंड थोड़े से मिक्स हर्ब्स मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं। आप चाहे तो पिज़्ज़ा सीजनिंग भी ऐड कर सकते हो। स्वादानुसार नमक एंड ये छोटी कटोरी है, ये कटोरी भर के मैंने मोज़रेला चीज़ जो होता है वो ऐड किया है, जो क्यूब्स में कट करके आता है ऑलरेडी, वो मोज़रेला चीज़ जो है वो मैंने ऐड किया है एक छोटी कटोरी। चीज़ कितना लेना है आपके ऊपर डिपेंड करता है, कौन सा चीज़ लेना है वो अवेलेबल जो भी आपके घर में अवेलेबिलिटी है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो स्टफिंग तैयार हो चुकी है, एक घंटा भी हो चुका है। डो हमारा प्रूफ हुआ है कि नहीं देखते हैं। आप देख सकते हो डो जो है हमारा डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। ऐसा ही डो हमें चाहिए, तभी इससे जो आने वाला एंड रिजल्ट है वो परफेक्ट आएगा। तो यहाँ पे जो है डो बिल्कुल अच्छे से फूल चुका है, सॉफ्ट तो है ही पहले से। तो यहाँ पे जो है हमें अभी फूले हुए डो को थोड़ा पंच कर लेना है। हल्के हाथों से पंच कर लीजिए, उसके अंदर की जो हवा है उसे हमें निकाल देना है थोड़ा सा। आपको यहाँ पे डो को एक और बार नीड करना है, लेकिन ज़ोर ज़ोर से नहीं नीड कीजिएगा, बिल्कुल हल्के हाथों से उसे नीड कीजिए एक से दो मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रेशर लगाने की एज सच कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डो जो है हमारा वो ऑलरेडी सॉफ्ट है। तो हल्के से आप सिर्फ उंगलियों की हेल्प से जो है उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, नीड कर लीजिए एंड हमारा परफेक्ट डो जो है यहाँ पे बनके तैयार हो चुका है। डो को हमें अभी इक्वल बॉल्स में कट कर लेना है ताकि आगे जाके हमें उसके रोल्स बनाने हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़े डो को पहले दो साइ दो पार्ट्स में कट कर लिया है एंड ये दो पार्ट्स में अभी आपको दिखाती हूँ हमारा डो कितना अच्छे से फूला है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे बारीक बारीक जो है जाली जैसा आया है, आपको दिख रहा है ना, जैसे फर्मेंट होने के बाद में दिखता है वैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है। ये एक बहुत अच्छी साइन है कि आपका डो अच्छे से फूला है। अगर आपके डो में ऐसा आपको दिखता है, इसका मतलब है कि एंड रिजल्ट जो है आपका अच्छा ही आने वाला है। तो दोनों पार्ट्स को जो है मैं अभी फिर से एक बार इक्वल साइज़ में जो है फिर से कट कर लूँगी। उसके पहले आप ये चीज़ का ध्यान रखिए, जिसमें आप बेक करने वाले हो, जिस भी ट्रे में, उस ट्रेज की साइज़ एंड शेप का आपको ध्यान रखना है। मेरा ये ट्रे स्क्वायर शेप का है, उसमें छः रोल्स आ सकते हैं, इसलिए मैं जो है अभी एक कट किया हुआ पार्ट को तीन हिस्सों में फिर से एक बार कट कर रही हूँ। तो टोटल मेरे यहाँ पे छः रोल्स जो है वो तैयार हो जाएंगे एंड छः रोल्स को मैं इजीली अपने ट्रे में सेट कर सकती हूँ। इक्वल साइज़ में इसलिए कट करना है ताकि बेक होते समय जो है सबको इक्वल टाइम लगे बेक होने के लिए। छोटा रोल बड़ा रोल तो उनका जो साइज़ डिपेंड करता है, साइज़ जैसा आता है उसके अकॉर्डिंग बेकिंग टाइम भी चेंज हो जाता है। इसलिए आप ध्यान रखिए कि आपके जो बॉल्स है वो इक्वल साइज़ के हो। छः बॉल्स को कट करने के बाद में उसमें से एक को मैंने उठा लिया है, उसको जो हमें अभी ओवल शेप में पराठे की तरह बेल लेना है।
बहुत मोटा या बहुत पतला आपको नहीं बेलना है, मीडियम साइज़ का आप बेल लीजिए, पराठे जैसे बेलते हैं सेम वैसा ही आपको बेलना है। आप जो है डस्टिंग के लिए मैदा यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। सिर्फ ध्यान इस चीज़ का रखना है कि आपको ये जो पराठा है इसे ओवल साइज़ में बेलना है ताकि आगे जाके हमें इसके रोल्स बनाने हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल अच्छे से ओवल में उसको बेल लीजिए, आगे हम लोग उसका रोल बनाएंगे। तो ओवल साइज़ का पराठा बेल के तैयार हो चुका है। ऐड करेंगे स्टफिंग। स्टफिंग अच्छी खासी मात्रा में ऐड कीजिए, अच्छी लगती है, टेस्ट में बिल्कुल अच्छा आएगा आपका रोल। एवरी बाइट में जो है आपको स्टफिंग आनी चाहिए, इस तरीके से आपको स्टफिंग भरनी है। स्टफिंग को एक साइड में मैंने ऐड कर दिया है, दोनों साइड से अभी हम लोग पहले फोल्ड कर लेंगे। आप ध्यान से देखिएगा मैं किस तरीके से रोल कर रही हूँ। दोनों साइड से पहले रोल करने के बाद में पीछे का हिस्सा भी मैंने उठा के पूरी स्टफिंग के ऊपर ऐड कर दिया है। स्टफिंग ढक चुकी है तो अभी स्टफिंग के साथ में ही हम पराठे को उठा उठा के रोल करेंगे। एंड वाला जो एज है वहाँ पे हम लोग थोड़ा पानी लगाएंगे एंड उसको जो है फिर से कवर कर देंगे रोल करके। रोल करके आपने कवर किया तो आपका जो ये स्टफिंग है वो बाहर भी नहीं आता है एंड पानी की वजह से जो है आपकी एजेस अच्छे से चिपक जाती है। तो इस तरीके से जो है आपको सारे रोल्स को कर लेना है। पहले सारे रोल्स को आप बना लीजिए इस तरीके से। एक और बार मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने किस तरीके से यहाँ पे रोल किया है, फोल्ड कैसे किया है। ओवल शेप का एक पराठा बेल लीजिए पहले तो आप। पराठे के एक साइड में जो है आपको स्टफिंग को रखना है बीचों बीच। एक साइड में स्टफिंग को रखने के बाद में आप क्या कीजिएगा, दोनों साइड से जो आपको जो है फोल्ड कर लेना है स्टफिंग के ऊपर, अच्छे से कवर कर लीजिए स्टफिंग को। बाद में जो है पीछे का हिस्सा भी आप स्टफिंग के ऊपर डाल दीजिए एंड आपकी स्टफिंग कवर हो चुकी। इसको बस अभी आपको उठा उठा के रोल की तरफ घुमाना है। लास्ट में जो है एजेस में पानी लगा दीजिए। पानी लगाने से आपकी एजेस जो है यहाँ पे रोल की चिपक जाएगी। चिपकने की वजह से जो है बेकिंग के समय ये खुलेगी नहीं, तो आपकी स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। बहुत सिंपल है ये रोल बनाने का तरीका, आप इसे बिल्कुल बना सकते हो इजीली। यहाँ पे मेरे सारे रोल्स जो है बनके तैयार हो चुके हैं। अभी हम लोग इसे रखने वाले हैं सेकेंड प्रूविंग के लिए। सेकेंड प्रूविंग के लिए रखने से पहले आप क्या कीजिए, जो ट्रे में आप इसे बेक करने वाले हो ट्रे को थोड़ा ग्रीस कर लीजिए आप ऑयल के साथ में।
ऑयल के साथ में उसे ग्रीस करने के बाद में रोल्स जो है आप यहाँ पे रख दीजिए। रोल्स को अच्छे से रखिए, थोड़ा थोड़ा अंतर रखिए, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस रखिए सारे रोल्स में, क्योंकि ये प्रूफ होने के लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली ये फिर से एक बार फूलेंगे। अगर आपने कभी लादी पाव घर पे बनाया होगा तो आपको पता होगा ये प्रोसेस कैसी होती है। उसमें जो है हम लोग सीधे बॉल्स रख देते हैं, यहाँ पे सिर्फ हमने बॉल्स की जगह पे रोल्स बनाए हैं, बाकी एज सच बहुत डिफरेंस प्रोसेस में नहीं है। फर्स्ट प्रूविंग, सेकंड प्रूविंग, वो प्रोसेस जो है स्टैंडर्ड वो वैसे की वैसी ही है। यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा डिस्टेंस कितना है सारे रोल्स में। आगे जो है ये प्रूव होके जब आएंगे तो मैं आपको फिर से एक बार दिखाऊंगी किस तरीके से ये लग रहे हैं। नॉर्मल कोई भी कपड़े से आप उसे ढक दीजिए, फिर से एक बार 40 मिनट के लिए, 50 मिनट के लिए उसे आप रख दीजिए गर्म जगह पे प्रूफ होने के लिए। यहाँ पे जो है एक घंटा हो चुका है। एक घंटे बाद मैं आपको दिखाती हूँ रोल्स का क्या हाल है। And look at the rolls, बिल्कुल अच्छे से फूल चुके हैं ये रोल्स। जितना डिस्टेंस रखा था वो डिस्टेंस पूरा ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे अभी हमें इसे बेक करना है। बेक करने से पहले मिल्क वॉश करना ज़रूरी है ताकि आपके रोल्स में मॉइस्चर भी रहे एंड उनके ऊपर जो है बहुत अच्छा ब्राउन कलर आता है। यहाँ पे मैंने डेकोरेट करने के लिए मिक्स हर्ब्स यूज़ किए हैं एंड जो वाइट सेसमी सीड्स होते हैं, वाइट तिल, वो मैंने यूज़ किया है। आप अपनी मर्ज़ी से उसे डेकोरेट कर सकते हो, नहीं तो प्लेन भी रख सकते हो। प्री हीट करना है अवन आपको 200 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट के लिए एंड उसके बाद में आपको इसे बेक करना है 180 डिग्री सेल्सियस पे 20 मिनट्स के लिए। अराउंड 20 मिनट्स आपको टाइम लगेगा, बीच बीच में आप चेक करते रहिए। तो देखिए मेरा डेकोरेशन भी कंप्लीट हो चुका है। अभी ये जाएंगे बेकिंग के लिए। अभी इतने टेम्पटिंग लग रहे हैं खाने के टाइम पे तो और टेम्पटिंग लगेंगे बेकिंग के बाद में। Look at the rolls and मेरे 180 डिग्री सेल्सियस पे 18 मिनट्स में ये रोल्स जो है बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुके हैं। डेकोरेशन जो है वो भी बहुत खूबसूरत लग रही है। ऊपर थोड़ा थोड़ा बटर लगा दीजिए ताकि इनमें जो है शाइन आ जाए एंड थोड़े से हमारे ब्रेड्स जो है वो सॉफ्ट हो जाए। कभी भी आपको ब्रेड, लादी पाव, केक जब भी आप बेक करके अवन से निकालते हो तुरंत उसे डीमोल्ड नहीं करना है, तुरंत उसे खाना नहीं है, क्योंकि वो थोड़ा सा कड़क होता है, ऊपर का जो लेयर होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है। तो सबसे पहले आप उस पर यहाँ पे लगा दीजिए बटर। बटर लगाने के बाद में आपको गीले कपड़े से उसे ढक देना है एटलीस्ट टेन मिनट्स के लिए। ये हो गया हमारे रोल्स का रेस्टिंग टाइम दस मिनट वाला। दस मिनट इसे रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, तभी ये सॉफ्ट निकल के आते हैं। अदरवाइज़ आपके जो रोल्स है वो ऊपर से बहुत ही ज़्यादा हार्ड एंड अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं।
तो वो खाने में उतने टेस्टी नहीं लगते हैं। दस मिनट इनको ऐसे ही गीले कपड़े से ढक दीजिए। दस मिनट बाद आप यहाँ पे मैजिक देख सकते हो। आपको मैं दिखाती हूँ मैजिक किस तरीके से हमारे रोल्स जो है बन के तैयार हो चुके हैं। ऐसे लग रहा है जैसे कि बाज़ार से ही हम इसे अभी अभी ख़रीद के लाए हैं। इतने टेस्टी दिखने में ही आप देख सकते हो, दिखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। खाने में भी ऐसे ही अच्छे लगते हैं ये रोल्स। बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे पक चुके हैं, सॉफ्ट भी बहुत हो गए हैं। आप देख सकते हो स्पंजी भी हुए हैं एंड अंदर की स्टफिंग जो है वो भी दिख रही है। चीज़ डालने की वजह से हमारी जो अंदर की स्टफिंग है वो अच्छे से चीज़ी हो चुकी है एंड क्रीमी हो चुकी है, तो खाने में बहुत टेस्टी लग रही थी। लादी पाव के साथ, ब्रेड के साथ में चीज़ जो है हमेशा बेस्ट ही कॉम्बिनेशन प्रूव हुआ है आज तक। तो यहाँ पे हमारे Dinner Rolls stuffed laadi pav जो है वो बन के तैयार हो चुके हैं। आप ये रेसिपी बिल्कुल ट्राई कीजिएगा दोस्तों। आपको मैं यहाँ पे एक रोल जो है वो कट करके दिखाती हूँ। अंदर से भी आप देख लीजिए कितने अच्छे से बेक हो चुका है ये। Look at the stuffing and the roll, बिल्कुल अच्छे से एकदम मस्त बढ़िया बेक हो चुका है। आप देख सकते हो सॉफ्ट भी है बहुत ज़्यादा एंड चीज़ भी उसमें बहुत भर भर के आ रहा है, तो खाने में एकदम बेहतरीन लग रहा था। आप देखो सॉफ्टनेस भी बहुत है उसमें, बहुत गर्म है इसलिए मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं दिखा सकती आपको, अदरवाइज़ मैं दिखा देती वो भी। तो यहाँ पे हमारे डिनर रोल्स जो है बन के तैयार हो चुके हैं। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। इनकेस आपको बेकिंग पसंद है तो आप तो बिल्कुल भी ट्राई कीजिए, आज के आज ही ट्राई कीजिए। नहीं पसंद है तो थोड़े दो तीन बार आप इसे देख लीजिए एंड फिर आप उसे ट्राई कर लीजिए, आपको पसंद आएगी ये रेसिपी। मिलती हूँ मैं अभी आपको अगले ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक।